इलेक्शन कमिशन ने हर्याड़ा में सभी 90 विधान सभा सीटों के लिए चुनावों की तारिखों का ऐलान कर दिया है इसमें एक अक्टूबर को मतदान होगा और मतगर्ना चार अक्टूबर को होगी वहीं बीजिपे इस बार लगतार 30 बार सत्ता पर काबिश होने के लिए तैयारी कर रही है तो वहीं कांग्रस बीजिपे को सत्ता से उखाड फिकने के लिए पूरी ताकत लगा रही है हाला कि इस बार हर्याना का चुनाव 2019 के तुनना में बहँत दल्चस्प होने जा रहा है हर्याना में विधान सभा के कुन 90 सीटे हैं जिन में से बहुमत के लिए 46 सीटे हासल करना जरूरी है 2019 के विधान समझ चुनाव की बात करें तो बीजेपी ने जेजेपी के साथ गटबंदन में चुनाव लड़ा था और सरकार बनाई थी लेकिन इस बार जेजेपी बीजेपी का साथ छोड़ चुकी है बता दें कि 2019 के चुनाव में बीजेपी ने मुख्यमंतरी मनुहल लाल खटर के चहरे पर चुनाव लड़ा था वहीं इस बार बीजेपी ने नायाप सिंग सैनी को सीएम फेस को तौर पर प्रोजेक्ट किया है वहीं कॉंगरस ने किसी को भी सीएम पद का दाविदार नहीं बनाया था हला कि राजी में कॉंगरस के सबसे बड़े चहरे में पूर मुख्यमंतरी भूपेंद सेंगुद्धा का नाम आता है पार्टी के टिकट वित्रण में भी उनकी बड़ी भूनिका होती है इस बार भी उनकी दाविदारी काफी मजबूत मानी जा रही है हर्याना में जाती समिकर्ण की बात करे तो यहां के राज़्टेती में जाट बना गैर जाट का मुद्धा का काफी हावी रहता है सबी दलों के टिकट वित्रण में भी इसका असर दिखाई देता है बता दे 2014 में जो बीजीपी ने हर्याना में सरकार बनायी थी तो उसने मनुह लाल खटर को मुख्य मंत्री के जम्य्दारी सौपि गय थी अल locked में खटर को सियो मद्ध से हटा दिया गया था और एक और गैर जाट नेता नायप सिंग सैनी को मुख्य मंत्री बना दिया गया इस बार चुनाव में कॉंग्रस के और से हुड़ा और बीजीपी के और से सैनी के आमने सामने होने पर जाट बनाब गैर जाट के लड़ाई हो सकती है 2014 के विधान सभा चुनाव में कॉंग्रस को 15 सीटे जिबकि बीजीपी को 47 सीटो पर जीत हासिल हुई थी वहीं 2019 में कॉंग्रस ने बीजीपी को कड़ी टकर दी इस चुनाव में कॉंग्रस ने 31 और बीजीपी ने 40 सीटो हासिल की जिसके बाद जेजीपी से मिलकर उसने सरकार बनाई हालाके इस बार बीजीपी अपने पुराने साथी को छोड़ कर हर्याणा लोक हिद पार्टी से गट बंदन कर लिया है वही कॉंग्रस अकिले दम पर चुनाव लड़ रही है इस सब के बीच आम आदमी पार्टी भी हर्याणा विधान सभा चुनाव में ताल ठोक रही है ऐसा माना जा रहा है कि इस बार मुकाबला बेहद ही दिल्चस्प बहुनी जा रहा है दरासल इलोनो इस बार अकिले चुनाव नहीं लड़ेगी बलके उसने बस्पा के साथ गट बंदन किया है हालाकि जीजेपी ने कोई ऐलान नहीं किया है लेकिन पिछली बार अकिले चुनाव लड़कर उसने 10 सीटे हासिल कि थी इस बार BGP ने HLP के साथ गटबंदन किया है इसके मुख्यक गोपाल कांडा एयर होस्टेस गितिका शर्मा सुसाइट केस में आरूपी थी 2019 में वो अपनी पार्टी से अकेले सरसा विधानसपा सीट से विधायक चुरे गए थे इस बार उन्होंने सरसा और रानिय सीट पर अपना दावा ठोका है यहां से उन्होंने अपने भतीजे धवल कांडा को उमीदवार भी गोशित कर दिया है 2019 से 2024 के बीच किसान आंदोलन एक बड़ा मुद्दा है 2019 में हर्यारा के किसानों में बीजेपी का विरोध नहीं था लेकिन इस बार किसान लोग सभच चुनाव के दौरान बीजेपी के खलाफ दिखाएं दिये अब इसका असर विधान सभच चुनावों में कितना होगा ये देखने वाली बात होगी